इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Narendra Modi Stadium का फुल डिटेल्ड Pitch Report. जैसा कि आप सभी को पता है आईसीसी world cup 2023 का first match England versus New Zealand खेला जाएगा Narendra Modi Stadium के अंदर। तो कैसी होगी यहाँ की पिच, क्या बैट्समैन को हेल्प मिलेगा या फिर बॉलर्स को, बॉलर्स में क्या फास्ट बॉलर अच्छा करेंगे या फिर स्पिनर बॉलर। छोटी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो, मेक श्योर आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करें। जो भी आपके डाउट्स होंगे Pitch Report से रिलेटेड सब कुछ बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। Pitch Report की बात करें, फ्रेश पिच का इस मैच के अंदर इस्तेमाल किया जाएगा। पिच की बिहेवियर की बात करें, ओडीआई क्रिकेट के अंदर इस पिच की जो बिहेवियर है वो न्यूट्रल और बैलेंस्ड है, यानी बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों को पिच से बराबर की मदद मिलती है। ओवरऑल अगर बात करें तो बैट्समैन, फास्ट बॉलर और क्वालिटी स्पिनर्स आपको इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हुए नजर आएंगे। First inning second inning score card का कंपैरिजन करें, जो लास्ट थ्री ओडीआई मैच यहां पर खेले गए अगर उसकी बात करूं तो आप देख सकते हो तीनों ही मैचेस के अंदर हमें ज़्यादा हाई स्कोरिंग गेम बनते हुए नहीं दिखा है। दो बार तो हमें बहुत ज़्यादा लो स्कोरिंग गेम देखने को मिला है और एक बार हमें मीडियम स्कोर देखने को मिला है। तो ओडीआई क्रिकेट के अंदर ये जो विकेट है बहुत ज़्यादा फ्रेंड्स यहाँ पर बैटर्स फ्रेंडली नहीं रही है, लेकिन 2023 के अंदर आईपीएल के 9 मैचेस खेले गए और वहाँ पर बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग गेम हुए। और ये जो ओडीआई क्रिकेट के जो मैचेस हुए हैं ये बहुत पहले हुए, यानी आईपीएल 2023 से एक दो साल पहले खेले गए हैं। तो अगर मैं बात करूँ फ्रेंड्स पिच की रिसेंट बिहेवियर की, तो रिसेंटली पिच बहुत अच्छी है फ्रेंड्स बैटिंग के लिए। तो आपको यहाँ पर बैट्समैन को ऐसा नहीं है कि फ्रेंड्स इन तीन ओडीआई मैचेस के बेसिस पे बिल्कुल बैट्समैन को ड्रॉप करके चलना है। हाँ, विकेट यहाँ पर गिरता है, ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा, चाहे फर्स्ट इनिंग हो सेकंड इनिंग्स हो, दोनों इनिंग्स में यहाँ पर विकेट गिरते हैं। पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम खेलेगा लास्ट के थ्री मैचेस के अंदर टू मैच विन की। इंग्लैंड की टीम टोटल यहाँ पर दो मैचेस खेली, एक मैच टीम जीती है, एक मैच टीम हारी है। न्यूजीलैंड का परफॉर्मेंस बहुत सुपर्ब है, दो मैच टीम यहाँ पर खेली है, दोनों ही मैचेस अपनी विन की है। इकोनॉमी रेट की बात करें ओडीआई के अंदर तो यहाँ पर पेसर्स गेंदबाज की इकोनॉमी रेट बेहतर ही है स्पिनर्स के कंपैरिजन में। स्ट्राइक रेट यानी विकेट टेकिंग एबिलिटी की बात करें तो वहां पर भी पेसर्स गेंदबाज बेहतर परफॉर्मेंस किए हैं स्पिनर्स गेंदबाज के कंपैरिजन में। विकेट सिंस 2022, 2022 से लेकर के अभी तक तीन ओडीआई मैच खेले गए। इन तीन ओडीआई मैच के अंदर 33 विकेट फास्ट बॉलर को मिले एंड 18 विकेट्स स्पिनर गेंदबाज को मिले। रन्स पर ओवर की बात करें तो प्रति ओवर 4.77 के आसपास यहां पर रन्स बने हैं इन ओडीआई क्रिकेट। तो यहां पर पेसर्स गेंदबाज ने ओडीआई के अंदर सबसे ज्यादा डोमिनेट किया है, then quality batsman और उसके बाद स्पिनर्स। स्पिनर्स को यहां पर ज्यादा टर्न और ग्रिप नहीं मिलता है। पिच पर आपको हल्की हल्की ग्रास देखने को मिलेगी, अंडर लाइट से बॉल यहां पर स्विंग करता, मूवमेंट करता है और पेसर्स ने फ्रेंड्स यहां पर डोमिनेट किया हुआ है। फ्रेश विकेट है तो फ्रेंड्स स्पिनर्स गेंदबाज को विकेट से उतना ज्यादा हेल्प यानी टर्न और ग्रिप भी देखने को नहीं मिलेगा।
पेस वर्सेस स्पिन की बात करें, ओडीआई के अंदर जो तीन मैचेस खेले गए सिंस 2022, इन तीन मैचेस के अंदर पेसर्स गेंदबाज को मिले 33 विकेट, फर्स्ट इनिंग के अंदर 16, सेकंड इनिंग्स के अंदर 17। राइट आर्म पेसर्स को सभी विकेट्स मिले, लेफ्ट आर्म पेसर्स विकेट ले रहे हैं। स्पिनर्स को 18 विकेट्स मिले फर्स्ट इनिंग के अंदर 12 एंड सेकंड इनिंग्स के अंदर 6। अब देखो ड्यू फैक्टर यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, तो जो भी टीम टॉस विन करेगी अकॉर्डिंग टू मी पहले बॉलिंग करना प्रेफर करेगी, क्योंकि यहाँ पर टारगेट चेज करना थोड़ा सा कहीं ना कहीं आसान रहता है। राइट आर्म ऑफ स्पिनर को 5 विकेट्स मिले, लेग ब्रेक स्पिनर को 7, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर गेंदबाज को 4 एंड लेफ्ट आर्म चेनमैन गेंदबाज को 2 विकेट्स मिले। लास्ट जो ओडीआई का मैच खेला गया था between India and Australia 11 Feb 2022 को, इस मैच के अंदर फास्ट बॉलर को मिले थे 15 विकेट्स एंड स्पिनर्स गेंदबाज को मिले थे 5 विकेट्स। अब हम बात करते हैं पिच के लेटेस्ट रिपोर्ट के बारे में, जो आईपीएल 2023 के अंदर जो मैचेज हुए उसके अंदर हमें क्या देखने को मिला है। तो पिच काफी ज्यादा बैटिंग फ्रेंडली देखने को मिली है, काफी ज्यादा फ्लैट और हार्ड है। बल्ले पर गेंद स्मूथ तरीके से आ रहा था आईपीएल के अंदर, बल्लेबाज को हिटिंग करने में कोई प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ रहा था, क्योंकि अच्छा बाउंस था, अच्छा पेस था। लाइट ग्रास की आपको कवरिंग देखने को मिल जाएगी और यहाँ पर ग्रीन ग्रास है। इनिशियल स्विंग और मोमेंट पेसर्स गेंदबाज को यहाँ पर मिल रहा था। ओवरऑल अगर बात करें तो बैट्समैन और फास्ट बॉलर ने फ्रेंड्स यहाँ पर अच्छा परफॉर्मेंस किया था आईपीएल 2023 के अंदर। तो दोनों जगह एक चीज कॉमन निकल करके आ रहा है, चाहे ओडीआई क्रिकेट हो चाहे यहाँ पर आईपीएल हो, दोनों जगह क्या सेम है, स्पिनर्स गेंदबाज को मदद कहीं ना कहीं कम मिला है। तो कोशिश कीजिएगा बैट्समैन और फास्ट बॉलर पर ज्यादा इस मुकाबले के अंदर फोकस करने की। First inning second inning score card का कंपैरिजन करें, आईपीएल 2023 के अंदर टोटल 9 मैचेस खेले गए। मोस्ट ऑफ द मैचेस के अंदर हमें हाई स्कोरिंग गेम देखने को मिला। ऐसा नहीं कि विकेट यहाँ पर नहीं गिरता है, रन्स बनते हैं बट विकेट गिरते हैं, तो बॉलर्स को बिल्कुल आपको यहाँ पर इग्नोर नहीं करना है। आईपीएल के अंदर जो टोटल 9 मैचेस खेले गए थे 2023 के अंदर 5 मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम जीती एंड 4 मैच बैटिंग सेकंड करने वाली टीम जीती। इकोनॉमी रेट स्पिनर्स गेंदबाज का बेहतर रहा पेसर्स के कंपैरिजन में। स्ट्राइक रेट में विकेट टेकिंग एबिलिटी की बात करें तो दोनों ही गेंदबाजों के ठीक है, लेकिन पेसर्स गेंदबाज की काफी ज्यादा बेहतर है स्पिनर्स के कंपैरिजन में। विकेट्स इन आईपीएल 2023 टोटल जो 9 मैचेस आईपीएल 2023 के अंदर खेले गए हैं, 76 विकेट फास्ट बॉलर को मिले एंड ओनली 33 विकेट्स यहां पर स्पिनर्स को मिले। रन्स पर ओवर की बात करें सिंस आईपीएल 2023 तो प्रति ओवर 9.28 के आसपास रन्स बने। पेस वर्सेस स्पिन की बात करें आईपीएल 2023 के अंदर जो टोटल 9 मैचेस खेले गए, इन 9 मैचेस के अंदर फास्ट बॉलर को 76 विकेट मिले। फर्स्ट इनिंग के अंदर 31, सेकंड इनिंग्स के अंदर 45, राइट आर्म फास्ट बॉलर को 62 विकेट्स मिले, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर को 14, स्पिनर्स गेंदबाज को इन नाइन मैचेस के अंदर टोटल 33 विकेट्स मिले, फर्स्ट इनिंग के अंदर 14 एंड सेकंड इनिंग्स के अंदर 19। राइट आर्म ऑफ स्पिनर को 3 विकेट्स मिले, लेग ब्रेक स्पिनर को 19, left arm orthodox 3 and left arm chinaman गेंदबाज को 8 विकेट्स मिले। तो अगर आपको स्पिनर्स को ट्राई करना ही है तो कोशिश कीजिए फ्रेंड्स यहाँ पर लेफ्ट आर्म चाइनामैन या फिर लेग ब्रेक स्पिनर गेंदबाज अपने फैंटेसी टीम के अंदर इंक्लूड करके चले। जो लास्ट मैच यहाँ पर खेला गया था, इस मैच के अंदर सिक्स विकेट मिले थे फास्ट बॉलर को एंड थ्री विकेट्स मिले थे स्पिनर्स को। बाउंड्री साइज ग्राउंड डायमेंशंस की बात करें, down the town straight boundary 74 metre, square boundary off और लेग साइड की 63 एंड 68 मीटर है, long off and long on boundary 71 and 75 metre है। वेन्यू रिकॉर्ड्स की बात करेंगे, ओडीआई के अंदर टोटल यहाँ पर 26 मैचेस खेले गए। बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम 14 मैच विन की, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम 12 मैच विन की। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 242 है। हाईएस्ट स्कोर साउथ अफ्रीका की टीम बनाई 365, लोएस्ट स्कोर जिम्बाब्वे की टीम बनाई 85। स्कोरिंग पैटर्न की बात करेंगे, जो टोटल 26 मैचेस ओडीआई के अंदर यहाँ पर खेले गए हैं, अगर उसकी पैटर्न की बात करूँ तो 200 से नीचे 6 टाइम स्कोर बने, 200 टू 250 के बीच में 7 टाइम्स स्कोर बने, 250 टू 309 टाइम स्कोर बने एंड 300 प्लस यहाँ पर 4 टाइम स्कोर बने हुए हैं। वेदर रिपोर्ट की बात करें, क्लियर स्काई शनि वेदर रहेगा, बारिश के इस मुकाबले के अंदर बिल्कुल भी चांसेस नहीं है।